नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चनल पर आप सभी का स्वागत है रेडी हो जाई 5 सेकेंड में डिक्टेशन लिखने के लिए डिक्टेशन एकदम यूनीक है तो जो वर्ड आपसे ना बने उसके लिए परेशान नहीं होना इस्पीड भी कोई खास नहीं रखूँगा मैं कोशिस करूँगा कंट्रोल में रहे ताकि आप बस वर्ड को लिख पाएं रडी भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने भी शायद नहीं सोचा था कि महिला प्रीमियर लीग के लिए टीमों की बिक्री को लेकर ऐसा उत्साह देखने को मिलेगा पुरुषों के भारतिय प्रीमियर लीग की तरह महिला क्रिकेट का प्रीमियर लीग भी शुरू करने का हैसला किया गया है इसके लिए बोलियां मंगाई गई इसकी कोई आधार राशी तय नहीं थी मगर इसमें जिस तरह कमपनियों ने उत्साह के साथ बोली लगाई वह हैरान करने वाली थी महला प्रीमियर लीग की पाँच टीमों की बिक्री से भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बी सी सी आई को 4670 करोड रूपय की कमाई हो गई 14 साल पहले जब भारतिय प्रीमियर लीग की शुरुवात हुई थी तब पुरुष आईपियल की आठ फ्रेंचाईजी 72 करोण 35,90,000 डॉलर में बिकी थी उसकी तुल्ना में यह काफी उत्साह जनक शुरुवात है निसंदेह इससे महिला क्रिकेट खिलाडियों का मनोबल भी बढ़ा है भारत में महिला क्रिकेट अभी बिलकुल नया है इस खेल को खुद महिला खिलाडियों ने अपने दम पर खड़ा किया और लंबे संगहर्ष के बाद अपनी पहचान बनाई जब अंतर राष्ट्रिय इस्तर पर भारतिय क्रिकेट टीम ने अपनी काबिलियत का लोहा मनवा दिया तब इसकी तरफ गया और इन खिलाडियों की सुविधाओं का ध्यान रखा जाने लगा कुछ महीने पहले ही BCCI ने महिला और पुरुष खिलाडियों में फीस को लेकर बरते जा रहे भेद भाव को समाप्त करने की घोशणा की महिला प्रीमियर लीग शुरू होने से माना जा रहा है कि न सिर्फ BCCI की कमाई कई गुना बढ़ जाएगी बलकि भारतिय महिला क्रिकेट खिलाडी कमाई के मामले में दूसरे कई देशों के पुरुष खिलाडियों को पीछे छोड़ सकती हैं फिर इससे दूर दराज के इलाकों से प्रतिभावान महिला क्रिकेट खिलाडियों को खिलने का व्यापक मंच उपलब्द हो सकेगा इसलिए कि भारतिय क्रिकेट टीम में तो कुछ खिलाडियों का ही चैन होता है मगर प्रीमियर लीग में टीमें कई होती हैं इसलिए उनमें बहुत सारे खिलाडियों को खेलने का अवसर उपलब्ध होता है बी सी सी आई ने खिलाडियों और टीमों के इनामों की घोषणा भी कर दी है जो खिलाडी खरीदे जाएंगे उनकी भी बोली लगेगी और फिर हर मैच के लिए उनकी फीस तय होगी इस तरह जो खिलाडी पुरुष खिलाडियों की तुलना में अधिक संघर्ष करते हुए खेल रही थी उन्हें अब कमाई का नया अवसर मिलने जा रहा है जाहिर है इस से छोटे छोटे कस्बों और गामों तक में खेल रही लड़कियों का उत्साह बढ़ेगा और वे बहतर प्रदर्शन कर महिला प्रीमियर लीग में प्रवेश पाने की प्रतिस परधा कर सकेंगी इस तरह सचमुझ आधी आबादी को बराबरी की जगह बनाने का अवसर मिल सकता है क्रिकेट को लेकर हमारे देश में विशेश प्रेम देखा जाता है प्रीमियर लीग चूंकि कम ओवरों का तेजी से खेला जाने वाला खेल है इसलिए उसमें अधिक रोमांच होता है और क्रिकेट प्रेमियों में इसे लेकर उत्साह बना रहता है जाहिर सी बात है जिस खेल को लेकर ज्यादा दर्शक, उत्साहित और उत्सुप होते हैं उससे कमाई भी अधिक होती है इसलिए इसके लिए टीमें खरीदने को लेकर बड़ी बड़ी कमपनियां भी बोली लगाती है महिला प्रीमियर लीग की टीमें खरीदने में अडानी और अमबानी समूह ने भी बोली लगाई और उंची दरों पर टीमें खरीदने में कामियाबी हासिल की निससंदेह BCCI के लिए यह एक नया कीर्तिमान बना पर इस उत्साह में फिर एक टीस उभरी की भारतिय हाकी और दूसरे खेलों में संघर्ष कर रही खिलाडियों को कब ऐसे प्रोचसाहन देने वाले सामने आएंगे उमीद है डिक्टेशन आपने लिखा होगा जो वर्ड आपने छोड़ दिये गलत हो गए सही आउटलाइन नहीं बनी है उनको देखिए वीडियो को थोड़ा पीछे कीजिए और वहाँ से उन वर्ड्स को उठाईए उनकी इसी भी डिक्टेशन में मिल जाएंग हो सकता आपके एक्जाम में मिल जाएं तो उन्हीं सब छोटी-छोटी संभावनां को तरासते हुए आप लोग को कोसिस यही करनी चाहिए कि हर डिक्टेशन लिखिए ठीक डिफिकल्ट हो एजी हो चाहिए जैसा हो आपके प्रिक्ष वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले तैस अल थैंक यू